हेलो sellers, अब अपने बिजनेस को बढ़ाएं और अपने प्रोडक्ट्स को पहुंचाएं लाखों कस्टमर्स तक। हम लाए हैं Flipkart Seller Hub, जिस पर लॉगिन करके आप मिनटों में लाखों बायर्स तक पहुंच सकते हैं। बस अपना मोबाइल नंबर दिए गए कॉलम में एंटर करें और सेंड ओ टी पी पर क्लिक करके आसान रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की शुरुआत करें। इसके बाद मोबाइल पर आया ओ टी पी कंफर्म करें। ओ टी पी वेरीफाई होते ही आपको एक ब्लू टिक नजर आएगा। बस अब अपना नाम और ईमेल एड्रेस भर दें और आगे बढ़ें। अब अपना मनपसंद पासवर्ड चुनें और उसे दोबारा भरकर कंफर्म कर दें। याद रखें, Flipkart Seller अकाउंट बनाने के लिए आपको सिर्फ तीन चीजों की जरूरत होती है: bank account, G S T I N और सेल किए जाने वाले प्रोडक्ट्स की डिटेल्स। हाँ, अगर आप बुक्स सेल कर रहे हैं तो आपको G S T I N की जरूरत नहीं पड़ेगी। बुक सेल करने के लिए आपको अपने बिजनेस से जुड़ी सारी प्रोफेशनल जानकारी शेयर करनी होगी। ये सारी जानकारी पूरी तरह सुरक्षित रखी जाएगी और इसका इस्तेमाल सिर्फ आपको कांटेक्ट करने और पेमेंट प्रोसेस करने के लिए ही किया जाएगा। बस एक बार पासवर्ड कंफर्म करने के बाद आप जब भी अपने Flipkart Seller अकाउंट को लॉगिन करना चाहें तो अपने मोबाइल नंबर या ईमेल एड्रेस के साथ पासवर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बार साइन अप करने के बाद आपको अपना वो एड्रेस प्रोवाइड कराना होगा जहां से आप ग्राहकों तक पहुंचाने के लिए अपने प्रोडक्ट्स पिकअप करवाना चाहते हैं। इसके लिए आप अपने ऑफिस या वेयरहाउस एड्रेस का पिन कोड भर सकते हैं, जिससे सिटी और स्टेट अपने आप पिक हो जाएगा। अगर आपके द्वारा प्रोवाइड किया गया पिन कोड हमारे लॉजिस्टिक पार्टनर के द्वारा सर्विसेबल होगा तो आपको ग्रीन टिक मार्क के साथ एक कॉन्ग्रेचुलेशन मैसेज दिखेगा। ग्रीन टिक मार्क का मतलब है कि आपके एरिया से ई कार्ड प्रोडक्ट्स पिकअप कर सकता है। अगर आपके द्वारा एंटर किया हुआ पिन कोड हमारे लॉजिस्टिक पार्टनर के द्वारा सर्विसेबल नहीं है तो सिस्टम आपको ऑल्टरनेटिव पिकअप डिटेल्स एंटर करने को कहेगा। अगर आपकी ऑल्टरनेटिव पिकअप डिटेल्स भी हमारे लॉजिस्टिक पार्टनर के द्वारा सर्विसेबल नहीं है तो सिस्टम आपको एक मैसेज शो करेगा जिसमें लिखा होगा कि पिकअप सर्विस एबिलिटी फेल्ड। इसका मतलब है कि आपके द्वारा प्रोवाइड कराया गया पिन कोड अभी के लिए Flipkart द्वारा सर्विसेबल नहीं है। Flipkart अपनी पिकअप सर्विस एबिलिटी एक्सपैंड करने के लिए लगातार काम कर रहा है। आइए अब आगे बढ़ते हैं बिजनेस डिटेल्स की तरफ। हमारे पास आपके बिजनेस को स्टार्ट करने के तीन ऑप्शंस हैं। एक, आपके पास G S T I N number है। दो, आप केवल G S T I N exempted category में ही अपने प्रोडक्ट्स बेचेंगे। तीन, आपने G S T I N number के लिए अप्लाई किया है। अगर आपके पास G S T I N number नहीं है तो भी हमें आपकी हेल्प करने में खुशी होगी। हम आपको ये बताएंगे कि G S T I N number कैसे पाएं। आप G S T I N number पाने के लिए हमारे ट्रस्टेड पार्टनर क्लियर टैक्स से संपर्क कर सकते हैं। वो new G S T I N number लेने में आपकी मदद करेंगे। मान लीजिए आपके पास एक G S T I N number है।
तो आप उस G S T I N number को यहाँ एंटर करें। हम आपको यकीन दिलाते हैं कि आपका G S T I N number और सिग्नेचर केवल बायर्स को इनवॉइस देने के लिए ही यूज किया जाएगा। इसके बाद आपको केवल अपनी डिटेल्स एंटर करनी पड़ेंगी, जैसे आपका business name, business type, G S T I N और आपका सिग्नेचर। अगर आप G S T I N exempted category में अपने प्रोडक्ट्स बेचना चाहते हैं तो आपको अपनी बिजनेस डिटेल्स जैसे कि आपका बिजनेस नेम और PAN number, business type, address और आपका सिग्नेचर एंटर करें। उसके बाद एड्रेस के प्रूफ के तौर पर आप आधार नंबर, पिछले तीन महीने का electricity bill, driving licence, passport, ration card, पिछले तीन महीने का मोबाइल बिल, वोटर I D या बैंक पासबुक एंटर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने G S T I N के लिए अप्लाई किया है तो अकाउंट को लाइव करने के लिए आपको थोड़ा ज्यादा वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि आपका अकाउंट तभी लाइव जाता है जब आपका G S T I N submit कर दिया गया हो। आइए अब मनी मैटर्स की बात करते हैं। आपको अपनी बैंक डिटेल्स डालने के लिए G S T I N number में डाले गए नाम के साथ registered bank account number enter करना होता है और इसके बाद बैंक डिटेल्स जैसे कि I F S C code automatically pick कर ली जाएगी। इसके बाद आपको सेम बैंक का एक कैंसिल चेक अपलोड करके अपलोड बटन पर क्लिक करना होता है। लेकिन आपको कैंसिल चेक अपलोड करने से पहले ये ध्यान रखना होगा कि चेक पर कैंसिल्ड लिखा हो, चेक पर आपका नाम, I F S C code और बैंक का नाम लिखा हो। एक और आखिरी चीज, हम फाइनल वेरिफिकेशन के पहले पेनी ट्रांसफर करते हैं। पेनी ट्रांसफर प्रोसेस में हम आपके अकाउंट में एक रुपए से लेकर पांच रुपए के बीच का कोई भी अमाउंट ट्रांसफर करेंगे। आपको ये अमाउंट अपने सेलर पोर्टल पर मैनेज्ड प्रोफाइल में जाकर वेरीफाई करना होता है, यानी ट्रांसफर किया हुआ अमाउंट sellers पोर्टल में मैनेज्ड प्रोफाइल के अंदर जाके एंटर करना होता है। इसके बाद ट्रांजैक्शन डिटेल्स और कैंसल्ड चेक वेरिफिकेशन के बाद आपका अकाउंट लाइव हो जाएगा। अब आप अपने प्रोडक्ट्स बेचने के लिए तैयार हैं। अब आप अपने प्रोडक्ट्स की लिस्टिंग करना स्टार्ट कर दीजिए। अपना डिस्प्ले नंबर और स्टोर डिटेल्स एंटर करें। आप इस स्क्रीन पर वेरिफिकेशन का स्टेटस भी जान सकते हैं। इसमें ब्लू कलर का मतलब है कि डिटेल्स को सक्सेसफुली वेरीफाई कर लिया गया है। ऑरेंज कलर का मतलब है कि डिटेल्स का वेरिफिकेशन अभी भी प्रोसेस में है और रेड कलर का मतलब है कि आपकी डिटेल्स का वेरिफिकेशन फेल हो चुका है। इसके बाद एक लास्ट चेक, अगर आपने कोई डिटेल्स मिस कर दी है या फिर अगर किसी डिटेल का वेरिफिकेशन पेंडिंग है तो आप इसको फिनिश करके सेलिंग स्टार्ट कर सकते हैं। ये सब कुछ करने के बाद आपका बिजनेस पूरे भारत तक पहुंचने के लिए तैयार है। Happy selling!